हेलो दोस्तों, नमस्कार। SMKC चैनल में मैं आप सभी लोगों का दिल से बहुत बहुत स्वागत करता हूं। सो दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग यहाँ पे बात करने वाले कि आज के दिन भी हम लोग को बाज़ार में अच्छी खासी यहाँ पे गिरावट देखने को मिली है, राइट। सो उसी के पीछे कुछ कारण रहते हैं, उसी को हम लोग थोड़ा सा एनालाइज करने की यहाँ पे कोशिश करेंगे। बहुत सारे आप लोगों के भी क्वेरीज है, उसी, इसी एक वीडियो में मैं सारे क्वेरीज को लेके ही आगे बढ़ने वाला हूँ, तो शायद से आप लोगों का आपके भी जो क्वेरीज है उसका आंसर मिल सकता है। बट उससे पहले ज़रूर कहना चाहूँगा, आज के दिन दो इंपॉर्टेंट वीडियो ऑलरेडी अपलोड हो चुके हैं। TRIDENT के Q3 के नंबर्स कैसे रहे आप देख सकते हो, बहुत ही ज़बरदस्त यहाँ पे नंबर्स है। एंड उसी के साथ साथ YES BANK से रिलेटेड इंपॉर्टेंट दो ब्रेकिंग न्यूज़ है, वो भी देख लेना। लिंक दोनों वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो चलिए दोस्तों, फटाफट इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। बट उससे पहले जरूर कहना चाहूँगा, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में बेल आइकन को हिट कर लेना, सो ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए मिल जाएंगे। सो दोस्तों, आप सभी लोगों को पता है मैं हमेशा आप लोगों को कुछ सिखाने की कोशिश करता हूँ, तो ऐसे कुछ वीडियोज़ मैंने अपलोड किए थे। अगर मैं बात करूँ कल के दिन की भी, तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो, एक पॉइंट यहाँ पे अपलोड, अ, वीडियो का बताया था कि यहाँ पे मार्केट में कौन-कौन से ऐसे खतरे हैं। तो यहाँ पे मैंने 3 से 4 पॉइंट्स कवर किए थे कि देखिए बाजार हायर लेवल पे, ये तो सभी बच्चे को भी पता है कि कभी ना कभी मार्केट में तो करेक्शन होगा ही, बाजार में गिरावट होगी ही, ये आम बात है। सो इसके पीछे ये 3 से 4 कारण कभी-कभी क्या हो सकते हैं, मतलब रिस्पॉन्सिबल हो सकते कि इसमें से कोई एक पॉइंट हो सकता है। सो ये वीडियो को आप चाहो तो देख सकते हैं, उसमें से नम-, पॉइंट नंबर 4 उठा के देख लेना, तो शायद से हम लोग अगर रिलेट करके देखें तो आज के दिन में भी ये जो थोड़ी सी गिरावट हम लोग को देखने को मिली, यस मैं अभी भी कहूँगा थोड़ी सी गिरावट, क्योंकि बाजार इतना भाग चुका है कि अगर आप लोग बड़ा चार्ट पैटर्न खोल के देखोगे तो ये गिरावट कुछ भी देखने को नहीं मिलेगी। सो उसी के बारे में हम लोगों को कुछ इंपॉर्टेंट बातें सीखनी है, क्योंकि आप सभी लोगों को पता है बाजार के सबसे बड़े बादशाह कौन है फिलहाल के इसमें, तो फॉरेन इन्वेस्टर। तो क्या उन्होंने यहाँ पे सेल ऑफ किया है, तो यहाँ पे हम लोग को कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स देखने के लिए मिल सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम लोग यहाँ पे आगे थोड़े बढ़ लेते हैं। सो, अभी आप देख सकते हो हम लोग आ चुके हैं हमारे नॉर्मल स्क्रीन के ऊपर। शुरुआत करेंगे थोड़ा सा फॉर्मेलिटीज़ के साथ। nifty50 आप देख सकते हो फ्राइडे के दिन भी बाजार में गिरावट थी, आज के दिन भी बात करते हो 1% की गिरावट। जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि पुराने ज़माने में अगर इतनी गिरा-, गिरावट होती थी तो हेडलाइन बन के आती थी। अगर आप लोग यहाँ पे 6 मंथ का चार्ट पैटर्न देखोगे तो किधर गिरावट नज़र भी नहीं आएगी। या फिर अगर हम लोग बात करें इससे पहले भी यहाँ पे हम लोग को इसी टाइप के 2 से 3 बार गिरावटें देखने को मिल चुकी है। बट अगर हम लोग एज अ इन्वेस्टर भी है फिर भी हम लोग को ये सारी चीज़ें क्या करनी पड़ती है, स्टडी करनी पड़ती है। अगर आप ट्रेडर हो तो आप लोगों के लिए ये चीज़ें तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ट्रेडिंग में आप लोगों का जो नज़रिया होता है वो बहुत ही शॉर्ट टर्म रहता है, राइट। तो चलिए अभी हम लोग एक एक पॉइंट को यहाँ पे देख लेते हैं। nifty50 हो गया, sensex की बात करें तो ये भी ऑलमोस्ट 1% के आसपास गिरावट है, 470 पॉइंट्स ठीक ठाक ही मैं यहाँ पे बोल सकता हूँ। सो दोस्तों, हमेशा मैं आप लोगों को कुछ पॉइंट्स यहाँ पे सिखा रहा हूँ। अगर आप मार्केट में नए हो, राइट, तो हम लोगों को क्या चीज़ें देखनी होती है ड्यूरिंग द मार्केट, जब मार्केट चलता है कौन-कौन सी चीज़ें देखनी होती है, अमेरिकन बाजार का फ्यूचर, क्योंकि वो हमारे साथ चलता है। तो चलिए देख लेते हैं, क्योंकि प्रेशर क्या इंटरनेशनल मार्केट से आ रहा है। फ्राइडे के दिन आप लोगों ने देखा होगा जो प्रेशर का मेन वजह था वो इंटरनेशनल मार्केट था। सो ये भी हम लोग को यहाँ पे पता चल जाएगा।
सो डो जोन्स का फ्यूचर यहाँ पे मैं ओपन करता हूँ तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। तो यहाँ पे इतनी कोई बड़ी गिरावट यहाँ पे तो मतलब ना के बराबर ही। तो चलिए ये तो हम लोग कह सकते हैं अभी तक यहाँ पे चल रहा है। हमारे during the market chart pattern को एक बार देख लेते हैं। तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हो जो अमेरिकन बाजार का फ्यूचर है उसमें तो हम लोग को कोई बड़ी गिरावट ऐसी देखने को नहीं मिल रही है। नॉर्मली आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। तो ठीक है, अमेरिकन बाजार का फ्यूचर बिल्कुल नॉर्मल है, आप लोग यहाँ पे परसेंट से भी अंदाज़ा लगा सकते हो। सो ठीक है, यहाँ से ऐसा कोई प्रेशर देखने को नहीं मिला। यूरोपियन बाजार भी देख लेते हैं क्योंकि वर्ल्ड के जो बड़े-बड़े मेजर ग्लोबल इंडाइसेस हम लोग देखते हैं ना, उसको भी एक बार चेक कर लेते हैं। सो यहाँ पे हम लोग आ जाते हैं यूरोप के बाज़ार के ऊपर। सो जर्मनी के डैक्स की बात करें तो आप देख सकते हो, उसी के साथ साथ बाकी की मार्केट भी आप देख सकते हो, फ्रांस का भी मार्केट आप देख सकते हो। तो यहाँ पे कोई ऐसा बड़ा सेल ऑफ यहाँ पे देखने को नहीं मिल रहा है। सो क्योंकि ये मैं चीज़ें क्यों दिखा रहा हूँ, क्योंकि यहाँ से हम लोग को कभी-कभी मेजर वजह देखने को मिल जाती है। फ्राइडे के दिन भी हम लोग को यहाँ पे अच्छी खासी गिरावटें देखने को मिली थी, तो एक प्रेशर का रीज़न हमारे बाज़ार में भी उसका हम लोगों को बनते हुए देखने को मिला था। बट आज के दिन के अभी तक ये जो मैंने डेटा आप लोगों के सामने रखा है, उससे एक बात पता चलती है कि कोई भी इंटरनेशनल लेवल से हम लोग को कोई भी ऐसी प्रेशर वाली बातें यहाँ पे देखने को नहीं मिली उनके बाजार से, राइट। क्योंकि सारे बाजार एक ही डायरेक्शन में चल रहे हैं। अगर आप लोग देखोगे, ऐसा नहीं कि सिर्फ इंडियन मार्केट भाग रहा है, बाकी के भी दुनिया के मार्केट यहाँ पे अगर आप देखोगे तो अच्छा परफॉर्मेंस दे रहे हैं। सो यहाँ पे अभी जो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करने वाले आप सभी लोगों को पता है, फॉरेन इन्वेस्टर। ये मैं बार बार कह रहा हूँ आप लोगों को, ये हर वक्त काम नहीं करता है, बट ये इस वक्त काम क्यों कर रहा है, क्योंकि जो मार्केट की रैली आप देखिए बारह हज़ार से लेके फोर्टीन थाउजेंड तक भी जो मार्केट भागा है, तो ये किसका पैसा तो लगा ही होगा ना, तो फॉरेन इन्वेस्टर का ही लगा है। आप लोगों को बार, बहुत बार मैं दिखा भी चुका हूँ। सो क्या फॉरेन इन्वेस्टर ने यहाँ पे सेलिंग की है, क्या उन्होंने शुरुआत की है, तो एक हिंट हम लोगों को मिल जाएगी। तो एक बार चेक कर लेते हैं यहाँ पे। तो यहाँ पे मैंने क्लिक कर लिया है, राइट। सो दोस्तों आप लोग देख सकते हैं फॉरेन इन्वेस्टर का डेटा यहाँ पे ओपन हो चुका है। एटीन्थ जनवरी की अगर हम लोग बात करें, सो आप देख सकते हैं यहाँ पे आज भी हम लोगों को नेट बाइंग ही देखने को मिल रही है, बहुत ही कम है, 500 करोड़ के आसपास, साढ़े छः सौ करोड़ बोल सकते हो आप लोग, कम तो ज़रूर है बट अभी भी नेगेटिव नहीं है। मतलब मार्केट में हम लोगों को जो गिरावट देखने को मिली फ्राइडे के दिन भी एंड आज के दिन भी, सो हम लोग कह सकते हैं कि यहाँ पे जो वजह है कोई इंटरनेशनल मार्केट से नहीं है, फॉरेन इन्वेस्टर ने भी एटलीस्ट यहाँ पे हम लोग कह सकते हैं कि बड़ा प्रेशर नहीं डाला है। डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर अगर हम लोग बात करें तो पिछले कई टाइम से सेल ही कर रहे हैं, बट आज भी उनके ओर से इतना बड़ा सेल ऑफ नहीं है कि अगर हम लोग बात करें कि मार्केट यहाँ पे गिरा है, सो माइनस फोर्टी टू आप लोग यहाँ पे देख सकते हो। सो अगर हम लोग बात करें तो आज के दिन भी जो मार्केट यहाँ पे इतना भागने के बाद में ऑलरेडी आप लोगों को बता चुका हूँ कि बजट के पहले हम लोग को ऐसे बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलेगी, प्लस इंडिया में वैक्सीनेशन का भी काम चल रहा है तो कोई नेगेटिव न्यूज़ आएगी तो उसके ऊपर भी आप लोगों ने फोकस रखना है, या फिर आरबीआई से भी कोई बड़ी न्यूज़ आ गई जो कि मार्केट को यहाँ पे नेगेटिवली रिएक्ट करवा सकती है तो उसके ऊपर भी हम लोग का फोकस रहना चाहिए। देखिए अगर दोस्तों अगर आपको रीज़न ढूंढना है मार्केट अगर क्यों ऐसा गिरता है तो उसके पीछे हज़ारों का बहुत सारे अलग-अलग रीज़न रहते हैं, तो ऐसे ही कुछ इंपॉर्टेंट रीज़न मैं अभी आप लोगों के सामने यहाँ पे रखना चाहूँगा।
और वो रीज़न है दोस्तों रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का। जैसे मैंने आप लोगों को बताया कि जो मैंने लास्ट वीडियो बनाया था कल के ही दिन कि बाजार में कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो कि आप लोगों ने नोट करके चलने चाहिए। वापस कहना चाहूँगा, हम कोई ट्रेडर्स नहीं है, हम इन्वेस्टर्स ही है, बट स्टिल सीखने के लिए तो सब कुछ आना चाहिए। सो, ये 3 से 4 पॉइंट्स मैंने बताए थे, उसमें से फोर्थ नंबर का पॉइंट आप चाहो तो खुद वीडियो में जाके वहाँ पे देख सकते हो, राइट। सो पॉइंट नंबर 4 में यही था कि आरबीआई की ओर से यहाँ पे कुछ नियमों में बदलाव किया जाने वाले। आप सभी लोगों को पता है फ्राइडे के सैटरडे के दिन भी हम लोगों ने इससे रिलेटेड एक चर्चा की थी। तो उसी से रिलेटेड इंपॉर्टेंट बात मैं आपको बताना चाहूँगा कि एनबीएफसी, आप सभी लोगों को पता है अभी की चर्चा कौन सी चल रही है, 15 तारीख के बाद कौन सी बात होने वाली थी, मैंने आपको बताया था कि एनबीएफसी को क्या बैंकिंग का लाइसेंस देना चाहिए। तो इसी से रिलेटेड आरबीआई के अलग-अलग पॉइंट्स हम लोगों के यहाँ पे सामने आ रहे हैं। मतलब एनबीएफसी के लिए दोस्तों जो रूल्स है, अ, सिर्फ एनबीएफसी बोलना नहीं चाहिए, फाइनेंस मतलब बैंक भी पकड़ लीजिए एंड एनबीएफसी भी पकड़ लीजिए, बट अभी का जो टारगेट वो एनबीएफसी के ऊपर बहुत ज़्यादा है। किसका? आरबीआई का। तो उन्होंने कहा है कि एनबीएफसी के लिए बहुत ही ज़्यादा रूल्स अभी आने वाले समय में हम लोग स्ट्रिक्ट करने वाले हैं। एनबीएफसी एंड बैंक भी आप पकड़ के चल सकते हो। सो, ऐसे कौन-कौन से रूल्स यहाँ पे चेंज होने वाले हैं एंड सबसे ज़्यादा यहाँ पे किसको कंप्लाई करने को पड़ने वाला है, बैंक्स को नहीं, एनबीएफसी को ज़्यादा यहाँ पे रूल्स को फॉलो करना पड़ने वाला है। एंड ऐसे कौन से रूल्स है, तो चलिए यहाँ पे मैं बताना चाहूँगा कौन से रूल्स है एंड ऐसा क्यों किया जाने वाला है वो मैं आपको बताना चाहूँगा, क्योंकि आप सब लोगों को पता है डीएचएफएल अभी ये भी एनबीएफसी है, मतलब अभी मतलब परफॉर्मेंस की बात करें तो आप देख सकते हो कि इसका परफॉर्मेंस कैसे रहा। तो आप लोग देख सकते हो कैसे हायर लेवल से हम लोग को एक crash होते हुए देखने के लिए, एंड इसमें भी फ्रॉड इन्वॉल्व था। सो यहाँ पे बहुत सारे लोगों का क्या पैसा डूब गया। सो इसीलिए यहाँ पे अभी कोशिश की जा रही है कि एनबीएफसी के ऊपर भी बहुत बड़े-बड़े यहाँ पे नॉर्म्स लगाए जाएंगे, बहुत सारे स्ट्रिक्ट रूल्स बनाए जाएंगे एंड इसी के चलते हम लोग को यहाँ पे एनबीएफसी भी प्रेशर में देखने को मिली थी। सो दोस्तों बात करें तो यहाँ पे आरबीआई की मैं बात करूँ तो एनबीएफसी के ऊपर अभी एसएलआर की बात यहाँ पे हो रही है, मतलब स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशो। जो कॉमर्स के स्टूडेंट है, फाइनेंस से जुड़े हुए हैं, उनके लिए ये कोई नया टर्म नहीं है। एसएलआर मतलब आप लोगों को बताना चाहूँगा एक परसेंट रहता है, वो आपको मेंटेन करना पड़ता है। लिक्विडिटी नाम में ही सब कुछ है, स्टैट्यूटरी मतलब मैंडेटरी, लिक्विडिटी मतलब ऐसी चीज़ें, ऐसे पैसे आप लोगों के कंपनी के ऐसे इंस्ट्रूमेंट को भी आप बोल सकते हो, इन्वेस्ट कर सकते हो जो कि फटाक से आप लोगों के लिक्विड होने चाहिए, मतलब कैश में मिलना चाहिए। जैसे मैं बात करूँ गोल्ड, अभी गोल्ड क्या रहता है, फटाफट आप लोगों को पैसा मिलता है कि नहीं, अभी आप तुरंत जाके गोल्ड बेच के पैसा ले सकते हो, लिक्विड है वो। आपके पास प्रॉपर्टी है, क्या अभी नीचे जाके फटाक से आपको क्या उसको इनकैश कर सकते हो, तो नहीं होगा, राइट। तो इसीलिए यहाँ पे बताया जा रहा है कि स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशो यहाँ पे मेंटेन करना पड़ेगा, वो भी कंपलसरी किसको, ऑल द एनबीएफसी, जितने भी एनबीएफसी है उनके ऊपर ये रूल अभी यहाँ पे आने वाला है। सो, इससे क्या हो जाएगा, स्टैट्यूटरी लिक्विडिटी रेशो मतलब उनको कंप्लाई करना पड़ेगा आरबीआई के रूल्स अभी हम लोग यहाँ पे कह सकते हैं।
या फिर अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे ऐसा भी रूल आ सकता है कि मिनिमम रिक्वायरमेंट हो सकती है कि इतना गोल्ड में रखना चाहिए या फिर कैश में रखना चाहिए या फिर गवर्नमेंट सिक्योरिटी में रखना चाहिए, ऐसा भी यहाँ पे रूल आ सकता है किसके लिए, एनबीएफसी के लिए। एंड इसीलिए यहाँ पे आरबीआई या फिर उनके जो गवर्नर है इसी से रिलेटेड यहाँ पे काम कर रहे हैं। मतलब एनबीएफसी एंड बैंकिंग सिस्टम या फिर एंटायर फाइनेंशियल सर्विसेज देने वाली जितनी भी कंपनीज है उनके लिए स्ट्रिक्ट से स्ट्रिक्ट रूल अभी बनाने की यहाँ पे कोशिश हो रही है। एंड आने वाले इसी हफ्ते में या फिर नेक्स्ट हफ्ते में हम लोगों को इससे रिलेटेड अपडेट्स यहाँ पे मिलने वाले हैं। सो एसएलआर की बात करें सो दोस्तों ज़रूर मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना कि इसका परसेंटेज कितना है। मुझे तो पता है बट आप लोगों को सर्च करवाना चाहूँगा, कुछ तो जाके आप लोग सर्च करके देख ले। सो उतना परसेंटेज क्या करना पड़ेगा, अभी उनको मेंटेन करना पड़ेगा लिक्विडिटी जो कि फटाफट इनकैश हो सके, राइट। उसी के साथ साथ मतलब इससे क्या हो जाती है, वो सॉल्वेंसी डिसाइड हो जाती है। उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें C R R, cash reserve ratio, अभी सी आर आर क्या रहता है, इत-, ऐसा कुछ तो परसेंट आप देख सकते हैं। C R is the share of the bank's total deposit that is mandated by the R B I to be maintained with the latter in the form of liquid cash. So ये भी हम लोग कह सकते हैं कैश रिजर्व रेशो, नाम में ही रिजर्व रखना पड़ेगा किसके साथ, आरबीआई के साथ। मतलब उसका इस्तेमाल आप लोग यहाँ पे नहीं कर सकते। मतलब आपको मैं बताना चाहूँगा कि पहले हंड्रेड रुपीज़ एनबीएफसी के पास थे, वो कोई आरबीआई के पास नहीं रखते थे, बट अभी रखना पड़ेगा, उसका भी परसेंट रहता है, वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में बता देना सीआरआर कितना और एसएलआर कितना चल रहा है। एंड ये एनबीएफसी के ऊपर पहले नहीं थे, ये बैंकिंग के ऊपर रहे। सो एनबीएफसी के ऊपर अभी ये सारे रूल्स आने वाले। एसएलआर की बात करूँ तो स्ट्रिक्ट सारे एनबीएफसी के ऊपर। सीआरआर की बात करें कैश रिजर्व रेशो, तो बड़े एनबीएफसी, स्ट्रॉन्ग एनबीएफसी उनके ऊपर, मतलब बजाज फाइनेंस आप लोग चाहो तो पकड़ सकते हो। सो इसीलिए बजाज फाइनेंस का स्टॉक आज हम लोग को बड़ी पैमाने के ऊपर गिरते हुए देखने को मिला। मतलब ये पहले हंड्रेड रुपीज़ अगर बजाज फाइनेंस के पास होते थे वो इसका इस्तेमाल कर सकते थे, किसी को आगे लेंडिंग के लिए दे सकते थे। अब अभी नहीं, ऐसा नहीं होगा, कुछ परसेंटेज उनके पास जो रहेगा वो अभी जाएगा आरबीआई के पास। सो उसका जो इनकम रहेगा वो उनका मतलब हायर लेवल पे उनको वैसे मिलेगा नहीं। एंड इसके चलते हम लोग को प्रॉफिट थोड़ा सा आगे जाके थोड़ा सा कम भी होते हुए देखने को भी मिल सकता है। हालांकि पूरा वो तो देते नहीं है, बट एक टेक्निकल टर्म्स में आप ऐसा यहाँ पे बोल सकते हो। तो क्या ये वाकई में बुरा है जो आरबीआई यहाँ पे करने जा रही है? बिल्कुल भी नहीं। आरबीआई जो करने जा रही है इसके बहुत ज़्यादा फायदे हैं, बट किसके लिए? कस्टमर के लिए। बट कंपनी के ओनर के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर आप सोचें तो डेफिनेटली वो ख़राब बात है। एंड आप कंपनी के ओनर ही तो, शेयर होल्डर ही तो, वो तो ओनर ही तो रहता है। क्यों उनके लिए ख़राब है? क्योंकि आप लोगों को अभी ये रूल्स कंप्लाई करने हैं और ये रूल्स इतने आसान नहीं होते हैं। और दोस्तों यही पॉइंट मैंने आप लोगों को संडे के दिन भी पॉइंट नंबर फोर में बताई थी, किससे रिलेटेड, कि यहाँ पे एनबीएफसी को बैंक बनाने के लिए वो जो बातें हो रही है ना, तो उससे रिलेटेड ये तो रहेगा कि बैंक्स तो ये सब कुछ मेंटेन करती है, C R R, S L R, right, बहुत सारे और रूल्स रहते हैं। तो ये एनबीएफसी को भी अगर बैंक में आना है तो उनको भी तो ये मेंटेन करना पड़ेगा। सो इसीलिए शायद से ये सारी चीज़ें अभी हम लोग को यहाँ पे होते हुए देखने को मिल रही है। एंड शक्तिकांत दास हम लोग कह सकते हैं इसी से रिलेटेड स्ट्रॉन्ग रूल्स बनाने की बात यहाँ पे कर रहे हैं। तो इसीलिए आप देख सकते हैं दो दिन पहले भी यहाँ पे सारी चीज़ें मैंने आपको बताया था कि Reserve Bank of India likely to propose the stricter rules for the shadow banks. उसी के साथ साथ अगर हम लोग यहाँ पे बात करें और भी कुछ चीज़ें देख सकते हो, ये देखिए Shaktikanta Das RBI for the more measures to improve the governance at the banks as well as NBFC. So इनके ऊपर बहुत ही ज़्यादा अभी स्ट्रिक्ट रूल्स लाने की यहाँ पे बात हो रही है। एंड इसी के चलते हम लोग को ये जो बड़े-बड़े बैंक्स है, एनबीएफसी है, हम लोग को ये देखिए प्रेशर में देखो कितना 3.78% की गिरावट। क्या इससे कोई फ़र्क पड़ेगा? ऐसी कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। अगर आप लोग प्रॉपरली सब कुछ रूल्स फॉलो करोगे, कंप्लाई करोगे, तो बड़े कंपनीज को कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। बट एक क्विक रिएक्शन रहता है, बाजार को चाहिए रीज़न हायर लेवल पे गिरने के लिए। तो ये बड़े-बड़े जो स्टॉक्स थे, अगर हम लोग यहाँ पे बात करें फाइनेंशियल सेक्टर, तो उनसे हम लोग को ये प्रेशर अच्छा खासा यहाँ पे देखने को मिला है। अभी आप ये भी सोचोगे कि बड़े एनबीएफसी के ऊपर ये सब कुछ, अ, चीज़ें यहाँ पे होने वाली है, राइट। तो ये स्टॉक कहाँ तक गिर सकते हैं? तो दोस्तों अगेन कहना चाहूँगा, स्टॉक कहाँ तक गिरेगा, कहाँ तक भागेगा, ये किसी को भी पता नहीं होता है। बिलीव मी, एटलीस्ट मुझे तो नहीं पता है। मैं अभी भी कहना चाहूँगा, मार्केट कहाँ तक भागेगा, मार्केट कहाँ तक गिरेगा, किसी को भी नहीं पता है। हम लोगों को ये सिर्फ हिंट देख के अंदाज़ा लगाने होते हैं एंड अच्छे क्वालिटी स्टॉक में निवेश करके इन्वेस्टमेंट करके आगे बढ़ना होता है। इसीलिए तो मैं कहता हूँ कि इन्वेस्टमेंट करो, आप ट्रेडिंग करने जाओ, देखो एक दो बार आप लोग सही जाओगे, उसके बाद गलत होके आपका पैसा चला जाता है। सो इन्वेस्टमेंट आप करोगे लंबी अवधि के लिए तो ही आप लोग यहाँ पे सही जा सकते हो। सो आई आशा करता हूँ दोस्तों आज के दिन अगर हम लोग बात करें तो यहाँ पे पॉइंट नंबर 4 मतलब आरबीआई की ओर से हम लोग को यहाँ पे प्रेशर देखने को मिला, ऐसा भी हम लोग कह सकते हैं। एंड इसी के चलते हम लोग को आज के दिन बाजार में ये गिरावट यहाँ पे देखने को मिली है। बट फॉरेन इन्वेस्टर या फिर इंटरनेशनल मार्केट से एज सच कोई भी प्रेशर हम लोग को देखने को नहीं मिला है। सो बजट से पहले ये सारी चीज़ें हलचलें रहने वाली है, तो ये भी मैंने पॉइंट ऑलरेडी यहाँ पे कवर कर लिया था। सो एज ए इन्वेस्टर भी हम लोगों को ये सारी चीज़ें स्टडी करनी होती है, तो ज़रूर आप चाहो तो इन सारी चीज़ों के ऊपर फोकस रख सकते हो। सो आई आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगा तो ज़रूर लाइक एंड शेयर कर देना। So that's it, thank you very much दोस्तों, we will be meeting our next video. तब तक के लिए बाय बाय।